Hello everyone, today we are going to start our next chapter of Environment Science, Management of Solid Waste, ठोस कुडे दा परबंधन सो सदा पहला कोश्चन है, कुडा करकट दे पस्मी करन समे दाह की यंतर दा तापमान किनना हुन्दा है सो पस्मी करन दा इते मतलब है, Incineration, मतलब एक पठी दे अंदर कुडे नू जलाया जान्दा है सो इसदा temperature 800 degree Celsius तो वद हुन्दा है, सो सदा सही उतर है 800 degree Celsius तो वद सदा अगला प्रशन है, Dioxys केड़े पदार्त दे बलन नाल उत्पन हुन्दा है, सो इह प्लास्चिक दे बलन नाल उत्पन हुन्दा है सदा अगला प्रशन है, हेट लिखे हमें चो केड़ा जहरीला कूडा करकट नहीं है सो सदा सही उत्तर है फसल दी रहंत कूंद अगला प्रशन है, हेट लिखे हमें चो केड़ा E waste विच बहुत काट मात्रा विच हुन्दा है सो E waste दा मतलब है electronic waste सो electronic waste दे अंदर arsenic बहुत काट मात्रा विच पाया जान्दा है सो सदा सही उत्तर है arsenic अगला प्रशन है सदे कोल हेट लिखे हमें चो किस नू ग्रीन waste नहीं केंदे हन सो इथे चटाना नू ग्रीन waste नहीं किया जान्दा सो सदा सही उत्तर है चटाना अगला प्रशन है किरम खाद बनावन नू किनना समा लगदा है सो किरम खाद दा मतलब है वर्मी कमपोस्टिंग सो वर्मी कमपोस्टिंग नू बनावन दे विच दो तो तिन महिने दा समा लगदा है सो सदा सही उत्तर है दो तो तिन महिने अगला प्रशन है किरम खाद यानि की वर्मी कमपोस्ट वीच हेट लिके में विचों किस दी वर्तों हुंदी है अगला प्रशन है साड़े कोल हेट लिके में विचों केड़ा प्लास्टिक बारे सही नहीं है प्लास्टिक हमेशा सुरख्य थूंदे हन एह सड़ा सई उत्र है अगला प्रशन है पस्मी करन यानि की इंसिनी रेशन विच कूडा करकट नू किने डिगरी सेलसियस ते जिलाया जन्दा है अगला प्रशन है वर्मी कल्चर यानि की किर्म खाद बनोना की है अगला प्रशन है सड़े कोल्चर या वर्मी कमपोस्टिंग कहने है प्रशन है प्रशन है अगला प्रशन है सीवरेशगार की हमदी है सुछन है तरल प्रशन है तरल कूड़ा अगला प्रशन है पत्ध्यां दा प्रयोग के में हुंदा है जिस नुन ऐसी इंसीरेशल वी भोल देया तो विरोद्धा की चीज है कि मन के चलो डीडीटी दा प्रयोग एक कीटश्क दे रूप वीच किता जानदा सी पहला पर उस DDT तो हुन की ने जिनने भी कीरे मकोडे ने ओह रिजिस्टेंट हो चुके ने रिजिस्टेंट दा मतलब किया कि उनना ते हुन DDT बिल्कुल असर नहीं करती जिनने भी कीट पतंगे ने उनना विच विरोधता यानि की रिजिस्टेंस आ चुकी है अगला प्रशन है जन सहत विच सुदार्तों की पाव है उपरोक्त देते गे सारे सही उत्र है अगला प्रशन है और्गैनिक फार्मिंग मतलब जैविक खेती विच की शामिल कीता गया है जैविक खादा दा प्रयोग तुझा है इंटेग्रेटेड पैस्ट परबंदन FYM फार्म यार्ड मेनियोरिंग दा प्रयोग उपरोक्त देते गे सारे सही उत्र है अगला प्रशन है वर्मी कल्चर दा की अर्थ है वर्मी कल्चर दा अर्थ है गुंडोयानू पालना अगला प्रशन है ठोस कुड़े प्रवंदन विच की शामिल होंता है पुड़े दा पुनर चक्रन मतलब उस दी रिसाइकलिंग सो उप्रोग दिते गे सारे ही ठोस कुड़े दे प्रवंतर वीच शामिल हैं मतलब उस दी मैनेजमेंट वीच पुनर चकन पर किरिया किस नाल सम्बंदित है पुनर चकन पर किरिया इस सबनाली सम्बंदित है अगला प्रशन है प्लास्चिक कूड़ा प्रबंदन नियम 2011 नुसार प्लास्चिक थैलियां दी नियूंतम संगंता ओ किन्नी होनी चाहिए है इह साड़े कोल 40 माइक्रोन है अगला प्रशन है जैवे खेती विच की शामिल होंदा है अगला प्रशन है खेती नाल सम्बंदित कूड़े जा फसलां दी रहंद खोदनू किस रूप विच प्रयोग कीता जा सकता है अगला प्रशन है जैविक तेजाब हेटा निक्या विचो किस रूप खमीरी करन करके पैदा कीता जा सकता है अगला प्रशन है किरम खाद बनावना की होंदा है अगला प्रशन है किस किसम दे कूड़े नू बैक्टीरिया दवारा कमपोस्ट बनावना ली विगाटित नहीं किता जा सकता इस दा अंसर है इलेक्ट्रो प्लेटिंग एक परिकरिया है जिस नाल एक तातू ते दूसरी तातू दी परत जो की महंगी हुंदी है उस दी परत चड़ाई जांदी है इलाक्ट्रो प्लेटिंग दे विच की है कि जिमें मन के चलो चांदी दे ऊपर सोने दी परत चड़ाई जांदी है यहां फिर जो गड़ियां अभगारां दी रेम बनाए जांदे ने वह रेम की है लोहे दे उपर निकल या क्रोमियम दे एक लेर चड़ाई जान दे उसनों इलेक्ट्रो प्लेटिंग बोल दे है विच जो कूड़ा निकल दा है उस कूड़े विच मेल दी तातुवां मतलब मैटल शामिल हुंदे हैं अगला प्रिशन है शहर दे बाहर नीवे खित्रा मिच कूड़े नू फिलाउन वाली वीदियो नू की बोले आ जान्दा है इस नू लैंड़ फिल भी बोल देने नियंतरित टिपिंग भी बोल देने नियंतरित मतलब कंट्रोल टिपिंग अगला प्रशन है तरती उपर मनुखी प्रभुता वाले बातावर नू की क्या जन्द है इस नू असली बायो सफियर बोल दे हाँ अगला प्रशन है उपरोक्त दिते गे सारे ही सही उत्रहन की इननू न्यापूरवक वर्तो करना सुरोतान दी सुरख्या करना ते हरे किसम दे जीवन दे चिरस्थाई विकास लई मतलब उस दी सस्टेनेबिल्टी लई कम करना तो प्रख देते गे सारे सही उत्रहन ठोस कुडे नू नश्च करन दी मुख विदी केड़ी है क्योंकि वर्मी कल्चर गंडोया यानि की अर्थ वोम तो त्यार कीती जान दी है सो जो अर्थ वोम ने ओ कीने रीड रहत कीडे ने मतलब इन वर्टीब्रेट से जिना दी रीड दी हड़ी नहीं हुंदी अगला परिशन है जैविक खेती विच खादा दी थांते हेट लेगा है विचो किस दा प्रियोग किता जा सकता है सो इथे कंपोस्च दा प्रियोग किता जा सकता है सो सड़ा सही उतर है कंपोस्च अगला परिशन है गंदे पानी दी साफ सवाईतो बाद बची अर्द तरल समगी नू की बोले जाना है जिस विच अद्धा कूडा सोलिड हुन्दा है ते अद्धा लिक्विड हुन्दा है सक्रबर न दा प्रियोग डैश लई कीता जाना है इस नू हवा विच खिलरे कणा नू सोखन दे लई कीता जाना है अगला प्रिशन है लैंड फिल विच पैदा होई बदवू किस गैस दी मुझूदगी दा सूचक है अगला प्रिशन है सुखम जीवा द्वारा नश्च किते जा सकन वाले क्रेलू कुड़े नू की क्या जाना है इस नू असी जैविक विगटन योग कुड़ा बोल दे हां कि बायो डीकंपोजिंग कुड़ा है मतलब जो कि सुखम जीवा मतलब माइक्रो ओर्गिनिजम द्वारा विगटित मतलब डीकंपोज किता जा सकता है अगला प्रशन है साथे कोल MSW प्रबंदन अते सामसंभाल है जो नियम दो हजार देनुसार पुनर चक्रन योग कुड़े नू इकठा करन वाले बक्से किस रंगदे होने चाहिए देने अगला प्रशन है सुरख्यत लैंडफिल विच हेट लेके विचो किड़ी विशेषता नहीं होने चाहिए दी एकल रिखावा तर्त हेटली मानी दी निगरानी बंद करन तो बाद विती साधना दी उपलब्दा सबंद गरंटी जो बंद करन तो बाद विती साधना दी उपलब्दा सबंदी गरंटी अगला परशन है साधे को ठोज कूड़ा जाके से होर माद्यम राही रिसाव होनवाला एजा तर्लपदार्त जिस विच कुझे कान या अंश मिले होए जा कुड़े होए होंदे हैं उन्हानू की बोले जानदा है सो साधा साही उतर है पुनन चानल पर नाली या लीचेट